Assalamualaikum welcome to student view बाज के इस लेक्टर में chapter number 7 matrices exercises 7.3 question है हमारे पास 4 यह वही है compute the following if possible तो यहाँ पर देखें तो हमारे पास है first column यानि कि एक ही column है और एक ही row है तो multiplication तभी possible होती है जब कि columns की जो first matrix के column की तादार जो है वो second matrix के row के बराबर हो तो यहाँ पर first matrix में हमारे पास है एक column तो second matrix में हमारे पास है एक row that means the multiplication is possible आप चाहें तो लिख भी सकते हैं तो हम यहाँ पर से solve करेंगे तो यह हो जाएगा five six ठीक है फिर है यहाँ पर two three तो five जो होगा multiply होगा two से और five जो होगा multiply होगा three से भी फिर 6 जो है वो multiply होगा 2 से और 6 जो है multiply होगा 3 से भी तो यहाँ पर यह होगा 5, 2 जा 10, 5, 3 जा 15, 6, 2 जा 12, 6, 3 जा 18 ठीक है? Answer अगले सवाल है Question 5 अब यहाँ पर देखें तो first column है और से 2 rows है यानि कि एक column है 2 rows है That means यह multiplication is not possible So हम लिख देंगे Since the number of column of the first matrix is not equal to the number of rows of the second matrix So it is not possible ठीक है? अब 6 है तो 6 में देखें तो यहाँ पर है 2 columns और 2 rows तो multiplication जो है वो है पॉसिबल तो यहाँ पर 3, 7, 2, 8 multiply हो रहे हैं 1 और 2 से So multiply करेंगे 3 जो होगा पहले 1 से होगा फिर प्लस 2, 2 से फिर 7, 1 से प्लस 8 जो है वो होगा 2 से तो यहाँ पर 3 बंज़ा 3 7 बंज़ा 7 प्लस 4 और फिर प्लस 8 बंज़ा 16 16, so 7 और 23 आंसर ठीक है तो यह थे आज के कुश्चन उमीद करती हूँ आपको अच्छे समझ आ गए होंगे मजीद एकसे साइज इन कुश्चन के लिए चैनल को करें सब्सक्राइबर साथ यह अपने क्लास में टन फ्रेंट से शेयर भी जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफेज